एक मिश्रा साब ये वाकई में कॉंग्रेस के लिए उर्जा ला रहे हैं नतीजे उर्जा ने पूरी संजीवनी ला रहे हैं देखें कॉंग्रेस की हालत यह हो गई थी लगातार जो इनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं जा रही थी सबसे बड़ा क्वेश्चन राहूल गां बढ़ना जो एकदम सिमर्ते जा रहे थे दस सीट बीच सीट पचीश सीट इस तरीके से अस्तित्त की लड़ाई थी यह अस्तित्त एक विशाल का है जो है आप यह समझे की पार्टी के रूप में खड़ा होता जा रहा है दूसरा सबसे बड़ा फैदा आप कॉंग्रेस प् मजबूत हुई है दूसरी चीज आल ओवर इंडिया में कॉंग्रेस के वरकर जो ग्राउंड लेवेल के वरकर है उनका मनोवल और नई उर्जा का संचार होगा और अभी अच्छा महिने तक जबर्दस तरीके से काम करेंगे तो हो सकता है रिजल्ट आगे 2019 में भी बहुत अ अगर इतने मुद्दे यूज करने के बाद अगर रिजल्ट डाउन जा रहा है तो आप आप समझ लीजे कि इनका जो मुद्दा है जो उसके प्रभाव थे जो इसका मैग्निटीजम था वो लॉस्ट हो रही है वो खो रही है अब ये नया मुद्दा क्या लाएंगे ये बा इतना खराब मोहाल दा लगातार राइस्तान में तो ऐसे लग रहा है विल्कुल खतेमियों भाजपा उसके बाद कांग्रेस को कैशी नहीं करा पाई मद्देपर्देश में नहीं करा पाई तो ये बहुत बड़ी हार है कांग्रेस की वो ये है कि इतना जबर्जस्त निगे बनाया है ये उसकी खूबी है कि इतने जबर्जस्त तरीके से इन्होंने मोर्चा सम्हाल के रखा हुआ है कोई और पार्टे के 2014 में कॉंग्रेस की यही हालत थी बीजेपी ने ऐसा इनकैस कि का कॉंग्रेस का सूप्रा साफ हो गया पूरे देश से तो डेफिनेटली बीजे करकार बना ले नहीं तो ये साफ हो गया होते हैं मुके जी नहीं कर पाती कर दो ये साफ हो गया हो गया है